बाबा बागेश्वर्ध हमसरकार, वो नाम जो पिछली कई दिनों से टागेट पर है, पिछले कई दिनों से चड़्चा का विशे हे पहले अपने कठिथ चमतकारों को लेकर तो अब हिंदू राश्र का अपना सपना साज़ा करने को लेकर वो विरोधियों की आンखों में खटकने लगे अब हिंदू जाग रहा है और आगे चल कर वो सनातनी की मदद से एक हिंदू राश्र बनाएंगे इस बयान पर विवाद शुरू हुआ इस बयान पर बरेली के एक मौलाना है जिनने इतनी जादा इतराज हो गया कि उन्होंने इसे नफरती बयान बता दिया याद रखे हम ना तो यहाँ पर बाबा के बयान का समर्थन कर रहे हैं ना मौलाना साहिब के बयान का विरोध कर रहे हैं हमारा सवाल दरसल सिर्फ उस सिलेक्टिव पॉलिटिक्स को लेकर है जो हिंदु धर्म पर बार बार हो रहे टागेट पर तो चुपी साता है लेकिन जब हिंदू राज़ की बात होती है तो ना जाने कितनी साज़िशों के कैसे कैसे आरोप मर दिये जाते है क्योंकि ये कोई पहला मौका नहीं है इसके पहले भी कई बार इस तरह की बाते सामने आई अब जब हिंदू राज़ बनाए जाने की बात उनकी तरफ से कही गई इसके बाद में एक अलग तस्वीर नजर आती है आपको ज़रा ये बताते हैं कि दिरेंदर शास्री वो दिरेंदर शास्री जो बाबा बागेश्वर धाम के ये कहा जाए कथा वाचक है और उनकी तरफ से अभी जो बयानबाजियां कही गई बयानबाजियां की गई उनको लेकर एक बार फिर से ना सिर्फ वो चर्चा में बलकि विवादों में आ चुके है उन्हों ने दरसल 36 गड़ के राइपुर में जब सभाव कर रहे थे कथा इस समय जब चल रही थी तो इस दोरान उन्होंने शधालों को संबोतित करते हुए ये कहा था कि अब जिस तरह से मेरा साथ देंगे तो हम हिंदू राश बनाएंगे उनके इस बयान से अब एक अलग तस्वीर बनती हुई नजर आती है एक तप्ता एक सिलेक्टिव पॉलिटिक्स के साथ में एक धड़ा एक्टिव हो चुका है मेरे साथ में चर्चा के लिए जो खास मेहमान मौजूद है उनसे आपको मिलवा देते हैं स्वामी चक्रपानी जो की हिंदु धर्मगरू है मेरे साथ में मौजूद है इसके अलावा मेरे साथ में माजद हैदरी है जो की मुस्लिम स्कॉलर है मेरे साथ में जुड़ गए है माजिद मेरा पहला सवाल आपी से है कि आखिर इसमें नफरती बयान क्यों नजर आता है मौलाना साहब को देखें मैडम सबसे पहले तो तमाम दर्शकों को और आप सबों को भी हम सबकों भी पूरे देशवासियों को गंतंतर दिवस की बहुत-बहुत हार्दिक शुमकापन है देखें आज का जो दिन है ये ऐसा इतियासिक दिन है कि हम समय सबसे पहले बताता है हमारा सब्यदान जो है सेकولर है और इसमें हिंदू राश्टर की या इसलामी कैलिफट की बात हो नहीं सकती अगर ये जो बाबा बागेश्वर जो ऐस dessa कर आप करते हैं बाबा बागेश्वर के वो हिंदू राष्टर बनाएंगे मैं उन बाबा जी को कहना चाहता हूं कि अगर ये बात मुलाना साहब ने कही होती कि हमें इसलामिक राष्टर बनाएंगे तो अभी मुलाना साहब पे यू पी यू ए पी अलग गया होता और मुलाना साहब जो है ना वो अभी तिहार जिल में बंद होते लेकिन क्योंकि बाबा जो हैं ये दूसरे समूदाये से आते हैं इसके इनके खिलाफ कोई किस नी हो रहा है जो इस तरह की बाते कहते रहें और आप ऐसे बताईये से कितने मौलाना कितने नेताओं पर इस तरह से यूए पी ये लगाया गया आगे मैं चर्चा करूंगी ठीक है मैं आपके सवाल अपने सवाल का जवाब भी आपसे लूँगी लेकिन उसके पहले एक रिपोर्ट जरूर दिखाते हैं दर्शकों को आखिर देश में नफरत कौन फैला रहा है? ये सवाल क्यों उट रहा है? ये जानने के लिए आपको पहले बाबा बागेश्वर धाम और बरेली के मौलाना का ये बयान सुनना चाहिए बाबा धरेन कृष्ण शास्तरी ने जो तो तरीका इक्तियार किया है इस से पूरे भारत में नफरत फैल लही है उन्होंने अब तक 328 लोगों का मजभ तब्दील कराया और वो मजभ इसलाम के खिलाफ परचारिद कर रहे हैं बागेश्वर धाम सरकार यानिक उपंडित धिरेंद्र शास्तरी ने हिंदू राष्ट की बात क्या कर दी? बलेली के मौलाना रिजवी को इस पर एक खास समुदाय को लेकर नफरत नजर आने रगी बयान को लेकर समविधान का पुमान बता दिया मगर ये नहीं बताया कि उसी सम्विधान के सम्मान में बाबा ने क्या कहा? हिंदू राष्ट नहीं बन सकता है और नाब मुस्लिम राष्ट बन सकता है सवाल ये है कि आखिर मौलाना रिजवी को बागेश्वर बाबा के बयान में कौन सी नफरत दिख गई? लोकतंत्र की दुहाई देकर जब कई दूसरे मौलाना जहर उगलते हैं तो रिजवी साहब तब चुप्पी क्यों साथ लेते हैं? कोई राम अंदिर तोड़ने की बात करता है तो कोई इस्लामिक मुल्क बनाने की बात करता है इसमें रिजवी साहब को कोई नफरत नज़र नहीं आती मगर बाबा बागेश्वर ने हिंदू राश्र के अपनी संकल पर ना क्या बता दी तो रिजवी साहब के सीने पर साप लोटने लगा ब्यूर रिपोर्ट टाइम्स नाव नवभारत तो ये पूरी रिपोर्ट आपने देखी और आपने ये भी सुना कि आखिर क्या कहना है बाबा बागेश्वर का दिरेंदरु शास्री का कथावाचा के दिरेंदरु शास्री पिश्रे कई दिनों से काफी चर्चा में हैं और जैसा और आपने और हमने सुना भी कि इसके बात में जब उनसे सवाल पूछा गया कि अगर हिंदू राश्र की आप बात कह रहे हैं तो ये आखिर भारत समविधान से चलेगा या कैसे उनका कहना है कि समविधान सर वो पर ही है और समविधान ही चलेगा लेकिन स्वामी चक्रपाणी जिस तरह से मेरे पैनलिस्ट माजिद हैदरी भी कह रहे है कि भई आकर इस तरह से शब्दों का इस तरह से अगर प्रोवोक करने वाली बातों का अगर वो जिक्र करते हैं तो सवाल उठना तो लाजमी है उठने का उनका अधिकार नहीं है जो हैदरी साब कह रहे है और सवाल इस बात का है इस समझना होगा कि जिसको अगर यही मुस्लिम राष्ट की बात करे तो कहता अरे मुस्लिम राष्ट की बात क्यों करेगा भाई मुसलिम राष्ट तो पाकिस्तान बंगलादेश ले लिया अगर मुसलिम राष्ट की बात करेगा तो पाकिस्तान चला जाए बंगलादेश चला जाए अफगानिस्तान चला जाए लेकिन हिंदूस्तान तो हिंदू राष्ट बनेगा और हिंदू राष्ट बीर सावरकर्ट न कुले का काम नहीं नहीं कर रहा है आप देखिए के नहीं कुमार की किस तरह से जिहादीयों ने सरयाम हत्या कर गिया और बीडियो बनाकर cricket काम लेश्टि Вारी को किस तरह से है खंड़ता में एक बहारत को दरशाते हैं जिसमें हर समुदाइ के लोग जिसमें हर रंग के लोग जहां पर विवदताएं नजर आती है अगर उसमें इस तरह से बात होगी तो सवाल के चैनल जूंक है जब तक तक हिंदू बहुत संख्यक है जुब तक हिंदू संख्या हर Lakini दिखाई है जहां हिंदू今 हो गया आप देखिए कि आप अब हरा हरा हिंदेगा दिखाई देगा पाकिस्तान हेसारा जेटैकर आव से हमें पाखे लिड ख only जिनको हिंदू सब्सक्रतिकिके और हिंदू जो कीमत में चेंदा को श्यूरांटिक है और बार्ट में सब्सक्रत के समयारा बार्त आम से एक शुलीजा समी है हिंदु तो का मतलब भारती तो होता है भारत में भारत की संस्कृति को पश्वित पुल्वित होना चाहिए और भारत के संस्कृति के अलूप राष्ट बनना चाहिए इसमें आपति क्या हो सकता है भारत को हिंदू रास्ट बनाना क्या है भारत अलेडी एक प्राचीन हिंदू रास्ट है और इसकी जो संस्कृति है वह हिंदू संस्कृति अगर इस तरह से अलग-अलग मंच से अगर जब यह बयान आते हैं जब सवाल उठते हैं तब फिर फिर इस तरह से बवाल क्य खकेते और हिंदुत्व में ही सब के लिए स्थान है और हिंदुत्व कहता है सब्सक्राइब करते हैं जिनका मानना है कि सब्सक्राइब माजेंस और यह चेहां जाए पुस्तक है एक पैगंबर से एकी और आप आजिर्ट अकंडिता में एकता भारत की पहचान है अर्विन जी क्या किरें मैडम बिलकुल सौमी जी ने भी सही का और मेरे दूसरे हिंदू भाई जो इन भी सही का के पराचीन काल में भारत हिंदू राष्टर था उसके बाद 500 ताल तक इसलाम मुस्लमान राष्टर था उसके बाद फिरंगी राष्टर बना उसके बाद भारत आजाद हुआ तो ऐसे भाई बात नी बनेगी न और जब आप कहते हैं कि जो मुस्लिम रास्टर की बात करें उन्हें आप अवानिस्तान बेजो पाकिस्तान बेजो जो हिंदू रास्टर की इस देश में बात करेंगा उसे नेपाल भी बात नी चली नंबर है यह आस्था पर सवाल खड़े कर रहे हैं यह रॉंग नंबर है यह राइट नंबर है यह शद्धालों को या फिर जो लोग हैं उन्हें यह तैक करने दीजिए अगर आप नहीं होते हैं मैडम मैंने तो कहा रॉंग नंबर यह तो freedom of expression आज तो समविधान का दिवस है हमारा गंत तंसर दिवस है आज तो बात करने का मौका में एक मुस्लिम समूदाई की वेक्टी को पी इस मंच पे मैं केवल अमिर खान का डायलॉग यार करा रहा हूं देश को देशवासियों को पीके में आमिर खान ने कहा था यह रॉंग नंबर है आपा वाकिशवर जी कि आप बड़े देरी से इसमें जुड़े आपका इसमें पॉइंट लेना चाहूंगे में साथी माजेद अभी नजार नहीं आ रहे हैं लेकिन उनका कहना है कि भाई यह एक अलग तरह का प्रोगेंडा है माजेद अब आ चुके स्क्रीन पे मैं चारी हूं जरा इस बारे मे झाल समस्या है क्यान शुरू से बीजेपी अपने अजेंडमी शामर उर्कति रहे हैं अर्विंद जी कुछ प्रव मेरा आपका जो सवाल है थोड़ा सा समझे राम मंदिर बनानी के लिए उल्रेडी सरकार ने ट्रस्ट बना दिया वो अपना काम कर रहा है लेकिन उसकी तारिफ इस देश का ग्रीह मंत्री बता तो इस टेट इस टेट जो देश को चलाना है और जिनको जिनको राम मंदि अधर्सो के अधर्षों के अंण्रूप एक onka, जन्मरूमी पर मंदिर बन राइ उसमें भी आपको अपत्ती है और वहा दोकश में ट्रस्ट पर बिश्वास दिया आप मंदिर का मंदिर की मॉनके मंदिर बंगने चाहिए राम मंदीर को करने चाहिए प्रेम जी नहीं चर्चा किसी और दिशा में जा रही है आप अपनी बात जो कह रही है कि BIG प्रेम कुमार में इनका सम्मान करता हूं लेकिन कभी-कभी societies राम्मंदिर का एख देश की भावना को समझें नहीं बोल रहा है उसके प्रियाग राज में माग मेले में जो कई साधुसंत मौजूद थे उन्होंने दिरेंद्र शास्री के बयान उनके बरताव और उनके दावो पर सवाल करें थे लेकिन अब इस बीच बड़ी कबर ये कि वो जा रखे हैं उत्तरप्रदीश कई संतों से मुलाकात करेंगे मेरे सा पर इमान्शो जुड़े अपडेट के साथ में जी इमान्शो जी बिलकुल जी बिलकुल देखिए हम अपने दर्शकों को सबसे पहले जानकारी देना चाहते हैं हम इस वक्त मौझूद हैं बागेस्वर धाम में ये आप सामने की तरफ देख सकते हैं यह जो भब द्वार यहीं से सीज़े जाते हैं बागेस्वर सरकार जो हनुमान जी का मंदर है वहाँ पर दर्शन करने के दिये लोग और देखिए वहाँ से दर्शन करने के बाद में ये सभी स्रद्धालू आ रहे हैं जाए श्री राम के नारे लगा रहे हैं राम इनके माते पर निखा हुआ ह सबसे पहले तो मैं यह जानकारी देदू हम इन दर्शकों से बात करेंगे लेकिन सबसे पहले हम जानकारी देना चाहते हैं कि जो धीरेंदर कुष्ण शास्त्री जी है वो देर राको अपने इस आश्रम से यह जो सामने की तरफ आश्रम पर रहा हुआ दिखा रहे हैं देखे सामने की तस्वीर हैं हमारे जो वीजे वो आपको देखा रहे हैं यह सामने की तरफ जो पीला आपको देख रहा होगा पीले कलर का कपड़ा यहां पर ही यह गद्दी है सरकार की यहीं पर वो बैठते हैं और सामने की तरफ आप देख सकते हैं कि श्रदालू है इस तरफ से सबस्क्राइए जो उनको लेकर विवाद हो रहा है उसके हम लोग बाच चकते हैं जानकारी के लिए आपका शुक्रिया ही मानचो लाकी बता रहें कि निकल चुके हैं दिरेंदर शास्ट्री लेकिन चक्रपाणी माराज बीच में नाराजगी बड़ी चल रही थी कई साथो संतों की दिरेंद का बड़ा सम्मान करते हैं संतों को बहुत आप देखेंगी कभी भी संतों के पास जाके दंडवत प्रडाम करते हैं तो सभी संत उनको प्रेम करते हैं आई वे भले छोटे हों लेकिन तरहतन धर्म का जीतना प्रचार प्रसार कर रहे हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और अ मैडम मैं सौामी जी को बताओं, मैं किसी दूसरा गोला से नहीं आया हूँ, मैं भारती हैंँ, भारती मुसल्मान हूँ, और समविधान जानता हूँ इसलिए मैं इनको बता रहा हूँ कि रॉंग नंबर कर रहे हैं क्योंकि मानिय प्रधान मंत्री जी ने अभी एक रफ़ता पहले कहा कि भाई ऐसी आपती जनक बातें मत करो मैं प्रधान मंत्री जी के बात कर रहा हूँ प्रधान मंत्री जी ने कहा हिंदू भाईो से कि जाके मुसल्मानों से गले मिलें उसे अच्छे हालात बनाओ जिए आपको बड़े अंदर तक की खाफ़ा है देखिए नैना जी मानिय प्रधान मंत्री जी ने गले मिले की बात कही ठीक कही और गले मिला भी जाता है लेकिन सवाल इस बात का जो गला खुद काटने को त्यान है उसको तो अलग रास्ता दिखाना पड़ेगा और हैदरी साब आप किसी ने गले मिलने के तो मना किया नहीं लेकिन आप जो है किसी को रांग नंबर को हो जब हिंदू कोई सनातन धर्म का परचार परसार कर रहा है उसको रांग नंबर कहिए तो अपमान आप कर रहा है ना तो इस तरह से अपमान अगर करेंगे तो कैसे गले मिलने की बात होगी आपको सम्मान से बात करना चाहिए वैचारी कमत्वेद हो सकता है लेकिन इसका मतलब यह तोड़े की आपको गड़सा अगर जड़तंतर देने के लिए पहुंच गए लेकिन मुझे एक बात बताईए ऐसे तो एक लंबी फैरिस्त है जाने कितने ऐसे मौला ना है जाने कितने ऐसे मुस्लिम धर्मगरू या फिर हमने देखा कि मुस्लिम स्कॉलर्स हैं जो वाकिए में किस तरह की शब्दों का इस्तमाल करते हैं अगर उन पे सवाल करे हो जाएं तो अल पसंग्या खत्रे में आ जाता है मैडम बहुत अच्छा प्रश्न है आप जड़ा सोचिए अगर मौला ना मदनी सहाब या असदु दुनिवेसी सहाब ऐसा कह दे कि तुम लोग मेरा साथ दो मेह और उर्श देश को इस्तामी ओड़ा देश तो ले आज चले जाना को इसमें तो उसे बैदाओं देश को भी बड़े आतर के साथ हिमाने के चोड़ी पर बेंड़ी बैटेए वहीं परचाफ करें थो हमारे डेश में रह सकते इस तरीके पे जहां पर मानिए प्रश्न मंतरी जी तो खिलाब चाये तो हम उसके आज़िश के खिलाफ के जाएंके सावी जी को पुलीस पकड़ेगे क्यों नहीं यूपे की पुलीस हिंदू का मतलब इंडियन होता है आप भी हिंदू है हम भी हिंदू है हमारी पूजा पद्धती अलग-अलग हो सकती है आपको पता है जब आप आरभ कर्थी जाते हैं आज जो आप पर हिंदू मुसल्मान बोला जाता है आपको यह ज्यान होना चाहिए इस राश्टी भारतिया संस्कुट्टी है हंदू तो काता है सरे भावन टू शीँगना जिसमें सैर्णो तरह की फूजा पत्धतिए इसमें आपकी पुजा पत्धति आ सकती है यह आफंशा पीस कुछनि जाता प्रेम जी दिरेंदर शास्री जी ने जब उस मंचिस से ये बात कही कि भई आप मेरा साथ दो मैं आपको हिंदू राश दूँगा इस तरह की कई बाते पहली बार नहीं हूं इसके पहले भी कई मरतबा हुए लेकिन जब उनसे सवाल पूछा गया तो क्या अब समविधान नह क्यों कि इस भाव को लेकर इतना क्यूं सवाल है इतने क्यों इस तरह से बावाल मचा हुआ है किसी का भी जो बैयान होता है उस बैयान को उनके पुराने बैयानों से भी जोड़ करके देखा जाता है दिरेंदर शास्री जी ने पहले भी बैयान दिये हैं और एक धर्म हिंदू का मतलब धर्म के आधार पर राष्ट्र बनाना ही निकलता है वो कह दे दीरेंदर शास्त्री जी कि हिंदू को धर्म के आधार पर हम राष्ट्र बनाना नहीं चाहते ये बात वो नहीं बोले वो भ्रह्म बनाए रखेंगे तो ऐसे समय में दरसल क्या है कि इस देश मे दो किसम के करेक्टर बारती जनता पार्टी इस देश में कड़ा कर रही है एक करेक्टर का नईया कुमार जैसा है जैसे की ब्रांडिंग वो नेगेटिवली करते हैं और उनकी भी उम्र 30 से कम रही जब जब यह हुआ उनको ब्रांडिंग दी गई और एक उसके पहले कई बार इस तरह की बाते हुई है लेकिन जो बवाल और जो सवाले वो जरूर नहीं है